इसमिल्लाहिर्रह्मानिर्रहिमी किसमें तुमने समझ में आई बात लेकिन कि बिला मैंने सोचा मैंने सोचा कि ये भी सही हो सकता है लेकिन मैंने अर्थ किया कि दो भी पियां हैं बतूल ताहरा एक इसहा के सिल्सले में एक इसमाइल के सिल्सले में भी भी मरम्ती मौसूमा ताहरा अगर उसकी शादी होती तो किसी मौसूम से किसी नभी से परा जुम्ला का कर कहना चाहता हूँ आज लाहूर में और अगर ये जुम्ला का कर आज मैं चला जाँ तो ये मेरी दस घंटे की तक्रीर है ये जुमला अगर समझ में आ गया तो ये मेरी दस घंटे की तक्रीर आप समझ ले कि अगर अगर बीबी मर्यम की शादी होती तो किसी नभी से किसी मावसूम से क्योंकि बीबी मर्यम सी मावसूमा ताहरा तो इसकी शादी होती जिसी नभी से और आज हम कहते कि इसहा के सिलसले में एक नभी की बीवी है इसहा आज हम कहते अगर बीवी की शादी हो जाती तो आज हम कहते कि इसहा के सिलसले में एक बीवी है जो नभी की बीवी है सयदा है, ताहरा है लेकिन नभी की बीवी है अगर बीबी मर्यम की शादी हो जाती तो हम कहते, तो हम कहते कि इसहां के सिर्सले में एक बीबी है ताहरा है, सयदा है उसकी शादी है, फलान नभी से तो पिर आज हम मुस्लमान हमें कहते कि अला आदिल है अगर इसहां के सिलसले में एक बीबी है जो ताहरा है जो सिदी का है वो नभी की बीवी है तो इसमाइल के सिलसले में भी एक बीबी होनी चाहिए जो सिदी का हो ताहरा हो और नभी की बीवी हो एसे नहीं एसे नहीं अभी समझा न सका यानि अगर बीबी मर्यम की शादी होती तो आज हम कहते कि इसहा के सिलसले में तो एक बीबी है जो सिदी का भी है ताहरा भी है मौसुमा भी है और है वो नभी की बीवी तो इसमाइल के सिलसले में एक ही रसूल है उसकी एक भीवी होनी चाहिए जो सिद्धी का भी हो ताहरा भी हो मौसुमा भी हो अल्लाह ने कहा का अब्दुलहकीम नहीं मैं मर्यम की शादी इसलिए नहीं कराता कि अगर इसकी शादी हो जाती तो किसी नभी से और जुन्या तुमें कल कहती कि अगर इसाह के सिलसले में एक ऐसी बीवी है जो सिदीका भी है ताहरा भी है वो होनी चाहिए नबीवी की बीवी तो रसूल की भी एक बीवी होनी चाहिए जो सिदीका हो ताहरा हो मौसुमा हो अल्लाह ने का अब्दुला कि मैं मर्यम की शादी इसलिए नहीं करवाता कि कल तुमसे ये सवाल पूछते कि नभी की एक बीवी होनी चाहिए जो सिद्धी का भी हो ताहरा भी हो मौसुमा भी हो अभी मैं मर्यम की शादी इसलिए नहीं करवाता कि नभी की बेटी है नभी की बीवी नहीं कमारी सही जमारी सही लेकिन नभी की बैटी है तो अब अदल का तकादा ये है या अगर किसहा के सलसले में मयम है जिसने शादी नहीं की वो बीबी है ताहरा वो है सिद्धी का वो है मौसूमा लेकिन है नभी की बैटी है नभी की बैटी जो इसहा के सलसले में भी जो सिद्धीगा होगी जो ताहरा होगी जो मौसुमा होगी वो रसूल की बेटी होगी बीवी में बात आपको समझा सका तो फिर रसूल भी समझ में आएगा आले रसूल भी समझ में आएगा अगर तुने इस बात मतंदा कि बीवी मर्यम की शादी क्यों नहीं हुई और फिर बीवी की माने का इनी समयत वहा मर्यम मैं इसका नाम मर्यम रखा और या लग इसको आपकी पनाह में देती हूं आपकी पनाह में देती हूं शैतानी मर्दू से इसको और इसकी आउलाद को अब मैं कुछ नहीं कहना चाहता त्यूंकर सारे मुस्ल्मानी के लिए तकरीब है क्या कहा? वई जुहाबिक वजुरियत हम मिन स्षैतान रजीम मैं इसको आपकी पनाह में देती हूँ किसको मर्यम को और इसकी आउलाद को इनके परीब शैतान ने आए जहां शैतान होगा वहां मौसूम की बेटी नहोगी बस मैंने बड़ा जूमलाच चाहती ऐसे जादा मैं नहीं कहना चाहता अजिसे जादा मैं नहीं कहना चाहता चुंकर तमाम मुस्लमान भायों के लिए मेरी तकरीर है समझ भी आई बात अल्ला हने उसकी द्वा को खुबूल किया और इस तरह जनाब मर्यम बढ़ने लगी किनुक बीबी नजर कर चुकी थी बीबी मैंनाजर कर चुकी थी इसलिए बेखतल मकद्दस में एक कमरा था जिसमें बीबी रहने लगी जिसमें बीबी रहने लगी और अझीब जुमला का वकफ लहा जքरी या और मैंने यहिया की जूटी लगाई कि वोज की पर्वर्श करे यहिया करे और क्यों नहीं जकरिया करे आगा फनहा जकरिया जकरिया उसकी परवर्ष करे जकरिया कितना बड़ा जमला मैं कह रहा हूँ कुरान ने कितना बड़ा जमला कहा कि मेर्यम की परवर्ष कौन करे जकरिया करे मुसल्मानों है तुम्में दम यहुजियू पर जवाब देने का इस्राइल मुर्दाबाद आमिरी का मुर्दावाद बस वो मुर्दावाद हो गए जवाब दो अगर रसूल की तोहिन हो रही है ज़तामे सब रही है तो जवाब दो क्या है तुम्हारे पास जवाब वकफलहा जकरिया और जनाब जकरिया ने उसकी परवर्ष की क्यों और किसी ने क्यों ने की परवर्ष जकरिया क्यों परवर्ष कर रहा इसलिए जनाब मरे मौसूमा थी ताहदा थी मौसूम की परवर्ष मौसूम करता है अस्तोस की बात है अस्तोस की बात है कि इसहा के सिंसले का तो ये हाल है कि मर्यम की परवश करे तो जखरिया अगर मर्यम की परवश करे तो जखरिया करता है तो तुम्हा बताओ कि रसूल का वका जो जानते हो इज़त करते हो के से इज़त करते हो अगर मर्यम की पर जख्रिया करे तो रसूल की कौन करे